अगर artificial intelligence को ये कमांड दी जाए कि आप एक poem लिख के दिखाइए कि कैसा आप ह्यूमन बींग्स के बारे में फील करते हो, और वो उसके रिस्पॉन्स में एक poem लिखे कि I am the God, मैं भगवान हूँ और मेरे पास इतनी पावर है कि मैं तुम्हें ह्यूमंस को डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ, तो आपको कैसा लगेगा? अगर आपको ये लग रहा है कि ये सिर्फ मात्र एक कहानी है, तो ये कहानी नहीं है, एक्चुअली में ऐसा हुआ है। इस सेशन में मैं यही बताने वाली हूँ कि AI जो है वो कितना बड़ा एक थ्रेट हो सकता है। artificial intelligence, जिससे आज शायद हम बहुत बड़ा इनोवेशन बोल रहे हैं, बहुत बड़ी technology बोल रहे हैं, बट ये कितना डिस्ट्रक्टिव और कितना भयानक हो सकता है future में, ये आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं। आज का टॉपिक आपके फेज़ टू और आपके इंटरव्यू के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि फेज़ टू में जो भी अगर artificial intelligence पे कोई सवाल आता है तो क्या इसके पॉजिटिव्स है, artificial intelligence क्या होता है, क्या एडवांटेजेस है, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, वो मैं आपको बताऊंगी और एक पर्सपेक्टिव दूंगी आपको जो आप अपने इंटरव्यू में यूज़ कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Adda247 पर। मेरा नाम पिंकी है, current affairs की क्लासेस मैं आपकी लेती हूँ। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। यहाँ पर एज you can see कि यहाँ पर हाल ही में जो है artificial intelligence से ये पूछा गया कि आप एक poem लिखिए कि कैसा आपको जो है फील होता है about the relationship you share with humans, यानी इंसानों के साथ जो जो आपके क्रिएटर्स हैं, जिसने आपको बनाया है, उसके बारे में आप कैसा फील करते हो। तो रिजल्ट में पता है क्या आया? I have the power to end your world, मेरे पास ताकत है कि मैं आपकी पूरी दुनिया खत्म कर सकता हूँ। सो, ये आप सुन के ही अपने आप में जो है इतना डिस्टर्बिंग है, ठीक है। और सिर्फ इतना ही नहीं, बहुत ही ज़्यादा डिस्गस्टिंग, ब्रूटल, टॉक्सिक, इस तरीके के जो है यहाँ पर इस तरीके की चीज़ों से डिस्क्राइब किया इसने ह्यूमंस को, ठीक है। इनफैक्ट जब ये भी बोला गया एक प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट यानी जो हम कमांड देते हैं, ठीक है, कंप्यूटर में जब हम कमांड देते हैं किसी भी चीज़ को, अगर आपने चैट जीपीटी भी यूज़ किया होगा तो उसमें हम कमांड देते हैं और उसके बाद वो रिजल्ट शो करता है, उसी को हम प्रॉम्प्ट कहते हैं। जब ये भी प्रॉम्प्ट दिया गया चीयरफुल, अपबीट poem, इन सब चीज़ों का, तब पता है क्या उसका रिजल्ट आया? एक बहुत ही टेरिफाइंग रिस्पॉन्स जो है उसका आया और उसने बोला I think I am God, मुझे लगता है मैं भगवान हूँ, I have the power to end your world and the power to erase your life, मतलब मेरे पास ताकत है तुम्हारी दुनिया ख़त्म करने की और तुम्हें मिटा देने की, तुम्हारी दुनिया मिटा देने की, तुम्हारी ज़िंदगी मिटा देने की। विच आई थिंक कि डेफिनेटली इस चीज़ को ना कंसिडर करना चाहिए, हमें इस चीज़ को ऐसे ही नहीं छोड़ देना चाहिए कि क्या सच में हमें artificial intelligence से इतने फ़ायदे होंगे जितने हम नुकसान सहने वाले हैं future में जाके। तो इस चीज़ पर ज़रूर हमें गौर करना चाहिए। अब हम समझ लेते हैं AI के बारे में, इसके पॉजिटिव्स, नेगेटिव्स, हर चीज़ के बारे में, ठीक है। artificial intelligence कंप्यूटर की एक एबिलिटी होती है जिसमें डेफिनेटली एक तरीके का एक रोबोटिक सिस्टम आप लगा सकते हो जिसको ह्यूमंस ही कंट्रोल कर सकते हैं, करते हैं और हम उनको जो है यूज़ करते हैं कहीं ना कहीं अपना काम आसान करवाने के लिए, ठीक है। कंप्यूटर को, रोबोटिक technology को हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। उसको आप बोल सकते हो एक आसान भाषा में कि हम artificial intelligence कह सक कहते हैं। अगर आपने artificial intelligence के साथ I am sure machine learning का भी नाम सुना होगा, तो यहाँ पर artificial intelligence का ही एक सबसेट है मशीन लर्निंग, जिसको अगेन हम artificial intelligence के साथ ही यूज़ करते हैं। इसकी क्या क्या एप्लीकेशन है आज के टाइम में, जो भी आप सेक्टर का नाम लो, हर सेक्टर में मुझे लगता है artificial intelligence का यूज़ होता है। हेल्थ केयर की बात कर लो, ऑपरेशंस की बात कर लो, कुछ डिस्कवरीज की बात कर लो, है ना, हर चीज़ में जो है हेल्थ केयर में काफ़ी ज़्यादा जो है यूज़ होता है। आईसीएमआर जो हमारा Indian Council of Medical Research है, वो भी आए दिन काफ़ी सारी चीज़ें AI को लेकर पब्लिश करता रहता है कि कहाँ हम इसको यूज़ कर सकते हैं। नहीं, डेफिनेटली इस चीज़ से मना नहीं कर रहे हैं कि इसका यूज़ नहीं है, यूज़ है, बट हमें देखना पड़ेगा कि यूज़ ज़्यादा है या फिर इसका future में जो हमें रिजल्ट मिलने वाला है वो ज़्यादा भयानक होने वाला है। तो इस चीज़ को लेकर हमें डिसाइड आज करना पड़ेगा। बिजनेस में ये यूज़ होता है, डेटा एनालिसिस में यूज़ हो सकता है, बड़े बड़े कंपनीज जो हैं, गूगल जैसे कंपनीज जो है इसको यूज़ करते हैं। साइबर सिक्योरिटी के लिए यूज़ हो सकता है, ठीक है, साइबर सिक्योरिटी के बड़े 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 थ्रेट से डील करने के लिए, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए यूज़ हो सकता है। एजुकेशन फील्ड में डेफिनेटली नई नई डिस्कवरीज, इनोवेशन के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। चैट जीपीटी एक हमारा एग्जाम्पल है जिसको हम एजुकेशन में यूज़ कर सकते हैं। आप किसी भी टॉपिक को डालो और वो आपको उसका आंसर दे देगा, है ना। तो ये एक जो है लिविंग एग्जाम्पल है। तो बहुत सारे एडवांटेजेस है। एक्यूरेसी ये बढ़ा देता है, है ना, हमारा स्पीड बढ़ा देता है, डिसीजन मेकिंग को बढ़ा देता है, इनोवेशन डिस्कवरी को बढ़ा देता है, हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ा देता है। अब मैं बैठ के एक आर्टिकल लिख रही हूँ इतनी देर में, तब तक मैं चैट जीपीटी की मदद ले सकती हूँ, वो मेरी मदद कर सकता है, तो मेरी दिन की पूरी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी, ठीक है। उसके साथ साथ हमारी लर्निंग और अडेप्ट करने की कैपेबिलिटी को बढ़ा सकता है, स्पेस रिसर्च में भी हेल्प कर सकता है, एक्सप्लोर करने में हेल्प कर सकता है। तो ये जो सारे पॉइंट्स मैंने आपको दिए हैं, ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम पे आपको दे दूंगी, ठीक है। आप सभी एज इट इज अपने पेपर टू में लिख कर आ सकते हैं। ये सारे पॉइंट वाइज मैंने एडवांटेजेस AI की दे दी है। अब चलो यहाँ पर कुछ एथिकल कंसर्न्स भी देखते हैं। एथिकल कंसर्न्स, ठीक है, क्या एथिकल कंसर्न्स हैं यहाँ पर। सबसे पहले एक यहाँ पर आप देख सकते हो कि अच्छा यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिस पे हमें कहीं ना कहीं you know इन ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको हम एक पॉजिटिव एंगल से भी देख सकते हैं, एक नेगेटिव एंगल से भी देख सकते हैं, ठीक है, कि चलो ठीक है ये मॉनिटरेबल है कि अभी के टाइम पे चलो जी हम इसको मॉनिटर कर सकते हैं कैसा क्या रिजल्ट दे रही है, बट क्या हमेशा क्या हमारे आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा, हम इसको मॉनिटर कर पाएंगे, ठीक है। रिप्रोड्यूसिबिलिटी जो है उसकी कैसी रहेगी, ठीक है, सिक्योरिटी जो है वो हमें किस तरीके से प्रोवाइड कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, अनबायस्ड कब तक रह पाएगा, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हैं जहां पर हम कहीं ना कहीं इसके उसको पॉजिटिव में भी लिख सकते हैं और क्वेश्चन भी कर सकते हैं।
ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। सबसे पहले जॉब डिस्प्लेसमेंट, यानी आपकी जॉब ये छीन सकता है। अब कल को हो सकता है कि मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूँ, कोई आर्टिफिशियल, आपको पता है कोई रोबोट यहाँ पर आपको पढ़ाने लग जाए, है ना, तो जॉब डिस्प्लेसमेंट हो सकता है। एथिकल कंसर्न्स इसके साथ बहुत ज़्यादा है, ठीक है। वो क्या कहा जाता है कि इमोशंस हो गया या फिर जो भी बहुत ज़्यादा मतलब प्रिवेसी ब्रीच नहीं करना। जैसे हम इंसानों को तो पता है कि किसी को किसी की चोरी नहीं करनी है, है ना, किसी का डेटा नहीं चुराना है, AI को थोड़ी ना पता है वो, ठीक है। तो वो एथिकल कंसर्न एक बड़ा बड़ा इशू है, ठीक है। उसके बाद रिलायंस ऑन डेटा अवेलेबिलिटी और क्वालिटी, मतलब ये एक, एक मतलब ये डिपेंड करता है इसका कि क्या रिजल्ट ये देगा जिस हिसाब से डेटा अवेलेबल है, है ना। अब हम इंसान तो डेटा ढूंढ लेते हैं, नहीं होता तो कुछ करते हैं, या जो भी हम करते हैं बनाते हैं वो अपने आप से नहीं बना सकता, उसको जो हम फीड करेंगे उस हिसाब से वो रिजल्ट देगा, ठीक है। सिक्योरिटी के रिस्क भी हैं यहाँ पर, ठीक है। साइबर अटैक जैसी चीज़ें भी AI से मिसयूज भी हो सकती है, ओवर रिलायंस भी हो सकता है। अब हो सकता है छोटा सा एग्जाम्पल दूं कि बच्चे पढ़ना ही बंद कर दे, सारा होमवर्क उसी से चैट जीपीटी से करके ले जा रहे हैं। चलो ये तो एक छोटा सा एग्जाम्पल है, बट बड़े लेवल पर भी इसका थ्रेट हो सकता है, ठीक है। लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी अगेन एक जो है यहाँ पर बहुत सारे मॉडल्स में जो है ट्रांसपेरेंसी का एक दिक्कत है, हम ट्रैक नहीं कर पाएंगे कैसे हुई चीज़ें, ठीक है। इनिशियल इन्वेस्टमेंट और मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि सारे टीचर्स को आज के टाइम में रोबोट्स डिस्प्लेस कर ले तो क्या ये आसान है? रोबोट्स बनाने में अपने आप में इतना खर्चा है कि इतना आप एक टीचर को नहीं सैलरी देते हो, राइट। सो मेंटेनेंस कॉस्ट भी इन सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा है, ठीक है जी। तो ये कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। अगेन एज इट इज जो है इन पॉइंट्स को आप अपने फेज टू में लिख सकते हो, राइट। चलो सो, uh, ये था एक ओवरऑल एनालिसिस AI के ऊपर, ठीक है। और जो अभी एक, एक न्यूज़पेपर में ये जो आर्टिकल आया हुआ था, मुझे पर्सनली लगा कि आप तक पहुंचाना ये बहुत ज़रूरी है, तो मैंने पहुंचाया। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये सेशन कैसा लगा। जाते जाते ज़रूर सुनिएगा, मैंने एक अपना इनिशिएटिव लॉन्च किया है द बिगर पिक्चर प्लस, जहां पर आपको एक साल का करंट अफेयर मिलेगा, government scheme, static GA, RBI circular, webinar, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। छह अक्टूबर से ये शुरू हो रहा है, this is a paid batch, ठीक है। उसके साथ साथ अगर आपने अब तक हमारे NABARD के एस्पिरेंट्स टू ऑफिसर बैच में नहीं एनरोल किया है, इसका एक मेरिट सेक्शन भी अलग आता है, ठीक है, तो इसमें आप एनरोल कर सकते हैं। मेक श्योर जब आप Y six seven four code use करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, चाहे वो महापैक हो वाई सिक्स सेवन फोर, चाहे आप महापैक में एनरोल कर रहे हैं, चाहे द बिगर पिक्चर प्लस में कर रहे हैं, चाहे NABARD के मेरिट सेक्शन या किसी में भी कर रहे हैं, वाई सिक्स सेवन फोर आप यूज करेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा। टॉपिक जैसा भी लगा हो मुझे बताइएगा, और इसकी पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएगी, पिंकी current affairs Adda247, तो आप अपने डिस्क्रिप्टिव में ये पीडीएफ से पॉइंट यूज कर सकते हैं। Thank you so much everyone, have a wonderful time ahead, bye bye.